मद्य पर्देश के राजगर जिले में एक पती ने पतनी और उसके प्रेमी को इसलिए जम कर पीटा क्योंकि पती ने पीडित महिला को उसके प्रेमी के साथ आपती जनक हालत में देख लिया था जिसके बाद आरूपी पती ने पत्नी और उसके प्रेमी को पहले पेड़ से बांधा और फिर दो गंटे तक मारता रहा प्रेमी प्रेमी का को पेड़ से बंधा दे एक लोगों दोरा पुलिस को घटना की जौनकारी दी गई हलाकि पुलिस के मौके पर पहुँचने से पहले आरूपी पती मौक अपाकर फरार हो गया और पुलिस ने घटना स्थल पर पहुँचकर दोनों लोगों को बंधन मुक्त कराया इस पूरी वारदात का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है आपकी स्क्रीन पर जो ये वाइरल वीडियो है ये MP की राजगर जिले का है वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह एक महिला और पुरुष को किसी फिल्मी सीन की तरह पेड़ से बांधा गया है बताया जाता है कि एक पती ने अपनी पत्नी को जंगल में उसके प्रेमी के साथ आपती जनक हालत में देख लिया था पत्नी को इस हाल में देख पती आपा खो बैठा और उसने पहले पत्नी और उससे अवैद संबन्द रखने वाले प्रेमी को जम कर पीटा उसके बाद आरोपी पती इन दोनों को एक पीड़ के पास ले गया और इन दोनों लोगों की पीड़ से बांद कर घंटों तक पिटाई की हलाकि चीख पुखार सुनकर मौके पर लोग जमा हो गई जिनके दुआरा फोन पर पुलिस को घटना की जौन कारी दी गई जबकि पुलिस के मौके पर पहुँचने से पहले ही आरोपी पती फरार हो गया क्या होँ मैं बाद इस विद्धोर कवा है कार्यों किफीज की विडियो कल का है और कल माहए पासी सुचना प्राफ तहीं कि कनोट गाहन में एक महला और एक पुरुसको बादक बनाfik के रखा हुआ है सुचना पर हम लोग गए थे अपने स्टाप के साथ में वहाँ पर एक महिला और एक पुरूस हमें उपस्तित मिले थे यह नहीं हम अपने साथ में लेकर के आया और उनसे पूस्टाश की गई और फरेयादी संतोस लोदी की रिपोर्ट पर पर दो अग्याद वहीं पेर से खोले जाने पर पहले तो महिला और उसके प्रेमी ने पुलिस को गुमरा करने के लिए अग्यात युवक पर घटना को अंजाम देने का आरोप लगाया लेकिन जांच में सच्चाई सामने आने पर पुलिस ने महिला और उसके प्रेमी को ठाने ले जाकर मामले में रिपोर्ट दजुकराई है वहीं इस पूरे घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल है निउस डेस्क टाइम 24 निउस गाउं से शहर तक राजनीती से सियासत तक सिनेमा से खेल जगत तक जन्ता जेल रही है महंगाई की मार क्या पाक को मिलेगा जवाब जन्ता खिलाएगी कमल या उठाएगी हां किसके सर पर सजेगा सियासी ताज खबर हमारी दिखाएगी आपको हकीकर